नया जमाना, टर्निंग टाइड्स डर्बन के चमकते हुए रास्तों पर, अमपाला तेजी से आगे बढ़ रही थी. कुलवंत, का चला रहे, खुशी से एक बॉलिवुड सौंग गुंगुनाते जा रहे थे. सुर्भी, चुपचाप बैठी हुई, यूस ताजी निगाहों से ध्यान से देख रही थी. जब अमपाला बजार की भरी हुई सादकों से गुजर रही थी, सुर्भी ने कुलवंत पर तेज नजर डाली और कहा, अंकल, अगर आपको एक मेडिकल शॉप दिखे टु कृपया यूस साइड में रोक देना, मुझे दवाई लेनी है, कुलवंत के चहरे पर आश्चर्य क व्यक्ति हुआ, क्यूं, तुम्हारा स्वास्थे टु ठीक है ना, हाँ, मैं ठीक हूँ, तु फिर तुम्हें दवाई क्यूं चाहिए, तुम्हारे लिए, मेरे लिए, मेरे साथ कुछ हुआ है क्या, मैं बिलकुल ठीक हूँ, तुम बहुत भोलू हो, तुम्हें समझ नहीं आएगा, अगर तुम्हें कहीं मेडिकल शॉप दिखे, तु वहां गारी साइड में करके रोक देना, मैं वान मिनिट में वापस आ जाऊंगी, कुलवंत को समझ में नहीं आया, तु वो चुप हो गए, उनकी निगाहे स्क्रीन विंडो से होकर बजार के दोनों तरफ भाग र रही थी, कुछ देर बाद एक मेडिकल शॉप दिखाई दी, तु गारी को साइड में लेकर शॉप के सामने रोक दिया, लाव, दवाई की दुकान आ गई, जल्दी से दवाई लेकर आओ, सुर्भी ने जल्दी से दरवाजा खोलकर मेडिकल शॉप पर पहुँच गई, कु में डाला और पैसे देकर तुरंत वापस आ गई, घर चलिए, बोली सुर्भी कुलवंत की तरफ देखते हुए, हो गया काम, कुलवंत को बात समझ में नहीं आई टू वो छुप पी सादली, उनकी निगाहे स्क्रीम विंडो से होकर बजार के दोनों तरफ भाग रही थी, क अन महीने पहले जब वो डर्बन आये थे, तब की सुर्भी और आज की सुर्भी में जमीन आस्मान का फर्क था, पिछले टू दिनों में टू उसका हवाभव एक्दम बदल सा गया था, ये सब सोचते सोचते वो विचारों में खो गए, कल सुबह वो धधराते हुए स्नान घर में घुस गए जो उनके पाउं के नीचे की जमीन घीसल गई थी, वहाँ पर सुर्भी पहले से ही स्नान कर रही थी, उसके तन पर एक भी कपड़ा नहीं था, कुलवंत फोरन बहार आ गए, सुर्भी की पीच दरवाजे की तरफ थी, शायद उसने कुलवंत को नहीं दे पता नहीं चला, मगर इसमें गलती चु सुर्भी की ही थी, सुर्भी को अंदर से दर्वाजा बंद करना चाहिए था, अस घटना को गुजरे 24 घंटे से ज्यादा का समय हो चुका था, मगर कुलवंत की आँखों में स्नान घरवाला द्रिश्य बर-बर घुंता जा रहा था युवान की दहलीज पर खड़ी सुर्भी के उस रूप में यूज जखजोर कर रख दिया था, यूज अपने आप पर सुर्भी पर ज्यादा गुस्सा आ रहा था, उसने भी सुर्भी के अंदर से दर्वाजा बंद क्यों नहीं किया, क्या ये लापरवाही थी या जान अच्छा होगा कि निशान्त जल्दी से वापस आ जाए, इन विचारों के साथ वो बचपन की यादों में खो गए, कुलवंत और निशान्त बचपन के दोस्त थे, दोनों के घर आसपास हाई थे, साथ ही खेलते कूरते बचपन गुजरा, एक ही स्कूल में शिक्षा मिली, युनिवर्सिटी में भी साथ में एड्मिशन लिया, बाद में निशान्त ने सीए की परीक्षा उत्तीर्न करके चार्टर्ड अकाउंटन्ट का काम शुरू कर दिया, कुलवंत ने अपने पिता का खेती बाड़ी का काम संभाल लिया, एक दिन अच्छा रिष्टा आया उसने अपनी पसंद से सिलवाए, बरातियों की लिस्ट बनाने से लेकर प्रीती भोज का मेमू तै करने तक में उसने प्रभुदयाल जी की मदद की, लोग भी कहने लगे की निशान्त और कुलवंत दोस्त नहीं, बलकी भाई है, कुछ समय बाद कुलवंत की भी शादी हो गई, उसकी शादी में निशान्त टु आया, मगर उसकी पत्नी स्रिजना नहीं आय थी, कुलवंत को बुरा लगा, उसने अपने दोस्त को अच्छी तरह सुनाया, निशान्त ने उस दिन कुछ भी नहीं बोला, कुलवंत की हर बात को उसने सहचता से लिया, घर घरस्थी मे बंधने के बाद दोनों अपनी अपनी घरस्थी में व्यस्त हो गए, कभी कभी दोनों मिलते टू एक दूसरे से शिकायत करने में ही समय गवा देते, कुलवंत को कर्याई बारलगा की निशान्त की घरस्थी में सब कुछ ठीक नहीं है, उन्ही दिनों खबर लगी की निशा के बेटी हुई है, मिठाय और उपहार देकर दोनों पती पतनी वापस आ गए, कुछ दिनों बाद एक अन्यमित्र के द्वारा पता चला की निशान्त और स्रीजना की आपस में नहीं बनती, दोनों में रोज ही जगड़े होते रहते हैं, पुत्र और बहु के जगड़ों स दुखी प्रभुदयाल जी की एक दिन हार्प अटैक से मौत हो गई, उनकी मौत के बाद टु निशान्त और स्रीजना का मामला बिगड़ता ही चला गया, मित्रों के घर के बुरे समाचारों के बाद कुलवंत भी चिंतित हो था, एक दिन वो अपनी निशा को लेकर निशा के घर गया, वहां दोनों को समझाया, यहां कुलवंत को पहली बार लगा की स्रीजना बहुत ही आक्रामक स्वभाव की थी, निशान्त ने टु यूस धैर्य के साथ सुना, मगर स्रीजना ने उन्हें डो तक शब्दों में कह दिया, देखिए, कुलवंत जी, आप अपने घ को संभालिये, हमारे घर के मामलों में आपको पंचायत करने की जरूरत नहीं है,